फ्रेंड्स, आज डिक्टेशन की स्पीड होगी सौ शब्द प्रति minute. OP Shukla, page number 113। Dictation start होगी पाँच सेकंड बाद। अध्यक्ष महोदय, राष्ट्रीय शिक्षा तथा अन्य भाषाओं के प्रश्नों पर मैं इस समय चर्चा नहीं करना चाहता। इन दोनों विषयों पर चर्चा भाषा विधेयक के आने पर की जाएगी। इस समय मैं यह चाहता हूँ कि पहले इस बात पर विचार करें कि शिक्षा का माध्यम कौन सी भाषा हो। मेरे विचार से शिक्षा के हित में इस बात की अत्यंत आवश्यकता है कि अपने देश में मातृभाषा को या जिसको हम अपने देश की राष्ट्रभाषा कहते हैं, उसको शिक्षा का माध्यम बनाया जाए। उच्चतम शिक्षा का माध्यम भी मातृभाषा होनी चाहिए। इसमें पाठ्य पुस्तकों की कठिनाई हो सकती है, लेकिन यह कहना कि जब तक पाठ्य पुस्तकें ना बन जाएँ तब तक मातृभाषा को शिक्षा का माध्यम ना बनाया जाए, यह गलत तर्क होगा। यह तर्क अपनाया गया कि जब तक मैं तैरना नहीं सीख लूँगा तब तक पानी में पैर नहीं रखूँगा। इस तरह तो मैं समझता हूँ कि कभी तैरना नहीं सीखा जा सकता, इसलिए किसी तरह एक बार पानी में कूद जाएँ। एक बार यह फैसला ले लें कि मातृभाषा को शिक्षा का माध्यम बनाया जाएगा और तत्काल यह फैसला लेकर शिक्षा शास्त्रियों से कहा जाए कि वे तेज़ी से पाठ्य पुस्तकें तैयार कर रहे हैं या उनका अनुवाद करें। पैरा चेंज। विज्ञान की शिक्षा के बारे में कहा जाता है कि विज्ञान की पढ़ाई का संबंध मातृभाषा में होने से बड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। मैं इस बात से मैं इस बात को नहीं मानता। मैं तो यह मानता हूँ कि मातृभाषा में विज्ञान की शिक्षा देना सबसे आसान है। समाज शास्त्र की शिक्षा को मातृभाषा के माध्यम से सिखाने में शायद कुछ समय लगे, उसकी पाठ्य पुस्तकें बनने में शायद कुछ समय लगे, लेकिन विज्ञान की पढ़ाई के बारे में यह बात नहीं कही जा सकती। विज्ञान के फॉर्मूले ज्यों के त्यों रखे जा सकते हैं। विज्ञान की शब्दावली को भी ज्यों का त्यों रखा जा सकता है। केवल उन्हें मातृभाषा में समझाना है। इसलिए विज्ञान की पुस्तकें और विज्ञान की शिक्षा के लिए मातृभाषा को माध्यम बनाने में कोई समय लगने वाला नहीं है। चूँकि हम अपनी शिक्षा नीति में सबसे अधिक विज्ञान की, विज्ञान पर ज़ोर देने वाले हैं, इसलिए मैं समझता हूँ कि यह सबसे अच्छा कार्य होगा यदि हम मातृभाषा को शिक्षा के माध्यम के रूप में स्वीकार कर लें तो हम कह सकते हैं कि मातृभाषा को जल्दी ग्रहण कर सकते हैं। अध्यक्ष महोदय, हमारे शिक्षा आयोग की रिपोर्ट में एक बात और बहुत अच्छी कही गई है और वह यह है कि हमें अपनी शिक्षा में विज्ञान को अधिक महत्व देना होगा। आज की दुनिया में यदि हम तेज़ी से प्रगति करना चाहते हैं तो इसमें कोई शक नहीं कि विज्ञान की शिक्षा पर सबसे अधिक ज़ोर दिया जाना चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ श्रीमन, मैं यह भी निवेदन करना चाहूँगा कि विज्ञान की शिक्षा के साथ साथ हमें अपने बच्चों की अन्य विषयों पर भी महत्व देना चाहिए। स्टॉप।